मुंगेली जिल अपर कलेक्टर राजेस नसीनेद्वारा गुरुवार को कलेक्टरेट इस्थिद मन्यारी सभाकक्ष में जाबो यानी जागाव बोटर कारेक्रम के तहत अधिकारियों एम करमचारियों को सपद ग्रहन करवाया गया नगरी निकाय निर्वाचन में मद्दाता सुची में नाम दर्ज कराने संसोधन एम अनिवार मद्दान हेतु प्रेरीत करने के संबन में अधिकारियों करमचारियों को सपद दिलाई गई आपको बता दे कि साक्षार बनके जिनगी लगड गडगो नवा चतिसगड की परिकलपना को साकार करने के लिए एम आम जनता का ध्यान साक्षरता अंदोलन की और केंद्रित करने हेतु प्रतिवर्स अंतरराष्टी साक्षरता दिवस एम साक्षरता सपता का आयोजन किया जाता है अपर कलेक्टर राजेस नसीने ने अधिकारियों से कहा कि कारिक्रम का आयोजन सुव एवस एवं योजना बना करें अंतरराष्टी साक्षर्टा दिवस एवं साक्षर्टा सब्ता यानी 8 सितंबर से 14 सितंबर 2019 तक सभी विकास खंडों ग्राम पंचायतों एवं इसक कुलों एवं कालेजों एवं ग्राम पंचायत इस्थर पर कारिक्रम का आयोजन किया जाएगा वहीं इस कारिक्रम में जन प्रति निधियों को आमंत्रित किया जाएंगे साक्षर्त सप्ता का दूसरा दिन 9 सितंबर को साक्षर महिला साक्षर भारत के अंतरगत साक्षर्त संगोष्ठी एवं परिचर्चा का आयोजन होगा इसी तरह तीसरा दिन 10 सितंबर को साक्षर्टा एवं सेक्षडिक संस्थाओं में ग्राम पंचायत एवं नगरी निकायों में विभिन प्रतियोगिता का आयोजन साक्षर्टा पर केंदरित क्रीज प्रतियोगिता, भासर, वाद विवाद, निबंध, चित्रकला, मेहंदी, र दर्शन यहों प्रतियोगिता का आयोजन होगा, भास्वे दिन 9 साक्षरों डिजीटल सिक्षार्थियों के प्रतियोगिता, चित्र में देखो और लिखो कारिक्रम का आयोजन होगा, सप्ता के छट्वे दिन महिला साक्षर्टा पर केंद्रित, जागरिती, सिवीर, किय जाएंगे। ग्राम पंचयात में अख्षर सम्मारोह का आयोजन होगा। जिसमें जनर परती नीदियों गड़मान ये नागरीकों को आमन्तरित किये जाएंगे। महिला बाल विकास विभाग के जिला कारिकरम अधिकरी राजेंद्र कस्यव जीला साक्षर्टा के परियोजना अधिकारी डाक्टर आईपी यादव, परियोजना अधिकारी अजैनाथ, सहायक परियोजना अधिकारी वीपी सी, मुखे नगर पालिका अधिकारी राजेंदर पात्रे सहित अन्य अधिकारी उपस्थित थे ब्यूरर रिपोर्ट आर जे रमजाजर